हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to Dr Akka's kitchen. बारिश का मौसम में मार्केट में जो है ये अरबी के पत्ते, आड़ू पान, patra के पत्ते काफ़ी मात्रा में मार्केट में मिलने लगते हैं। और जो patra, आलू वडी हम बनाते हैं वो रोल की तरह हम बनाते हैं, नहीं तो काट के हम इसके पकौड़े बनाते हैं। लेकिन ये बहुत ही छोटे साइज़ के मुझे मार्केट में ये arbi ke patte जो है मिले हैं। तो इन पत्तों से चलो अभी हम देखते हैं हम क्या नया कुछ बना सकते हैं आलू वडी और patra के अलावा। और ये जो रेसिपी हमारी इन छोटे पत्तों से बनी है, बहुत ही क्रिस्पी यमी ये हमारी रेसिपी बनी है। तो चलो अभी हम हमारी रेसिपी की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं इन छोटे पत्तों से हमारी कौन सी ये यमी टेस्टी रेसिपी बनती है। तो आज की जो ये हमारी रेसिपी है arbi ke patto की, यहाँ पे मैंने ये अगारो का मल्टी पॉट लिया है, केटल पॉट लिया है, ये स्टीमर है और छोटा मिनी ये राइस कुकर है। ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया है और ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है, हमारे किचन में आराम से ये कहीं पे भी ये रह जाता है। और इसमें दो स्टीमर के लेवल दिए हैं, कम और ज़्यादा का। और ये सेरेमिक का पॉट है, ये निकलता नहीं है, इसमें ये राइस आप कुक कर सकते हैं और स्टीमर की तरह इसको जो है पानी डाल के आप स्टीमर की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये स्टीमर की बास्केट है, इसके ऊपर ये रख के जो भी चीज़ें हमें स्टीम करना है, वेजिटेबल्स है, patra है, मोमोज़ है, जो भी आपको स्टीम करना है ये आप इसमें स्टीम कर सकते हैं। और इसको जो है ये ग्लास लिड दिया है और ये काफ़ी क्यूट और कलर भी बहुत अच्छा है इसका। तो चलो अभी हम हमारी रेसिपी की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो है ये पत्ता मैंने लिया है, अरबी का पत्ता, और मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि इन छोटे साइज़ के arbi ke patto से मैं ये कौन सी रेसिपी बनाने वाली हूँ। और ये मैं पहले बगैर batter की मैं आपको ये दिखाऊंगी कि ये जो है ये मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो ये अरबी का पत्ता लिया है और मैंने जो है इसको ये फोल्ड किया है और जो डार्क साइड है पत्ते की वो नीचे है और लाइट साइड जो है वो ऊपर है। तो ये नोक हमें पकड़ना है और हमें इसे ऐसे फोल्ड करते जाना है। तो ये ट्रायंगल शेप में हमें इसको फोल्ड करते जाना है। और जो किनार की नीचे की बाजू है, जैसे हम समोसे, पट्टी के समोसे बनाते सेम वैसे ही हमें इसको फोल्ड करते जाना है। और ये पहले मैं बगैर batter के आपको ये दिखा रही हूँ, इसलिए ये थोड़ा सा ये लूज़ लग रहा है ये पत्ता। तो ये देखिए, ये पूरा हमने इसको ये फोल्ड कर लिया है और बहुत आसान है ये। और ये देखिए, ये हमारा फोल्ड होके ये रेडी हो गया है। आपको समझ में आ गया होगा ये क्या बनाने वाले हैं, SAMOSA. तो ये patra का SAMOSA हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे batter जो है ये बेसन का मैंने बनाया है और जो batter हम लगाते हैं पात्रे को वो एक ही साइड को हमें लगाना है और एकदम थोड़ा लगाना है। ज़्यादा मोटा जैसे हम patra को लगाते हैं वैसे हमें ये batter जो है वो नहीं लगाना है। और फिर ये दूसरी साइड जो हमने फोल्ड की है उसके ऊपर भी हमें ये batter जो हमने बनाया है ये लगा देना है। और जैसे मैंने बताया था वैसे हमें ये फोल्ड करते जाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ट्रायंगुलर और ये कितना बढ़िया ये फोल्ड होते जा रहा है। और ये SAMOSA हमारा जो है ये patra का, arbi ke patto का ये रेडी हो गया है। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा patra का SAMOSA जो है ये रेडी हो गया है। कैसी लगी ये आपको आइडिया मेरी patra के समोसे की? ये कभी भी आपने कहीं पे भी देखा नहीं होगा ये रेसिपी। और अभी ये जो हमने अगारो का जो इलेक्ट्रिक कुकर है उसमें हम पानी डालेंगे और पानी को जो है उबालने के लिए रख देंगे। तो पहले स्टार्टिंग में मैंने सेकेंड लेवल पे रखा है, यानी पानी हमारा जल्दी बॉईल हो जाएगा। और जो स्टीमर का हमारा बास्केट है वो ख़राब नहीं हो, इसलिए मैंने ये इको बेक का जो है ये पेपर लगाया है, स्टीमर का बटर पेपर। और इसके ऊपर अभी हमने जो पात्रे के जो समोसे बनाए हैं वो हम ये स्टीमर में हम रख देंगे। कितने सुंदर हमारे ये पात्रे के समोसे हैं, लग रहे हैं। और कुछ हट के ये arbi ke patto के साथ ये रेसिपी है। हमेशा हम आलू वडी बनाते हैं, पकौड़े बनाते हैं, तो उससे हट के ये कुछ अलग रेसिपी है। तो आप भी ये बना के देखिएगा। सिर्फ जो है batter कम लगाना है। और पानी जो है हमारा, ये पानी जो हमने डाला था बॉयलर में वो अभी बॉईल हो चुका है, स्टीम आने लगा है। और जो भी आप रेसिपी बनाते हो जो स्टीम करने की है, पानी अच्छी तरह से उबलना चाहिए, स्टीम अच्छी तरह से आनी चाहिए। और जो बास्केट हमने रेडी की है हमारे समोसे जो है पात्रे के, वो बास्केट हम इसके ऊपर रख देंगे और 2-3 मिनट तक हम इसको अच्छी तरह से स्टीम होने देंगे। और हमारे जो समोसे हैं पात्रे के, arbi ke patte के समोसे हमारे जो है ये रेडी हो जाएंगे।
बिल्कुल भी टाइम लगता नहीं है ये स्टीमर में, बहुत ही अच्छा है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे पात्रे जो है, ये कलर भी चेंज हो चुका है, हमने जो batter बनाया था। और ये हमारे जो समोसे हैं अरबी के पत्तों के, ये रेडी हो चुके हैं गर्मा गर्म। तो चलो अभी इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और संभल के निकालना क्योंकि नीचे से स्टीम आता है। बास्केट भी आप नीचे उतार के निकाल सकते हैं। तो अभी ये एक एक करके हमें ये patra samosa हमारा निकाल के ठंडा करने के लिए रखना है। आप इसको ऐसे स्टीम भी खा सकते हैं, लेकिन ये फ्राई करके ही जो पात्रा हम खाते हैं वही अच्छा लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, सब हमारा ये patra samosa जो है रेडी हो गया है और कितना ये बढ़िया लग रहा है, एकदम पात्रे की तरह ही ये लग रहा है और टेस्ट भी वैसा ही है, सिर्फ इसका शेप जो है ये समोसे की तरह है, कुछ अलग हट के हमने आज ये रेसिपी बनाई है। और ये मैं आपको कट करके भी दिखा दी हूँ। ये देखिए इसके लेयर्स देखिए, बिल्कुल पात्रे की तरह ही है और एकदम कम हमें इसमें batter लगाना है तो ये एकदम क्रिस्पी हमारे ये समोसे बनते हैं। तो चलो अभी हम इन समोसों को जो है फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है और एक एक करके ये जो हमारा patra samosa है इसको हम फ्राई कर लेंगे। जितना आपको क्रिस्पी चाहिए उतना आप इसे फ्राई कीजिए। अगर आपको थोड़ा क्रिस्पी और थोड़ा सॉफ्ट चाहिए तो आप जल्दी भी इसको निकाल सकते हैं, लेकिन ये एकदम यमी क्रिस्पी ही अच्छे लगते हैं। जैसे हम पात्रा को फ्राई करते हैं वैसे ही इसको हमें फ्राई कर लेना है। और हर एक लेयर जो है समोसे का एकदम ये फूला फूला हमारा ये पात्रा का जो है ये SAMOSA हमारा ये बनता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया ये हमारे patra samosa जो है ये बने हैं। ये देखिए कितना फूला फूला, जैसे हम समोसे बनाते हैं वैसे ये SAMOSA हमारा ये बना है और एकदम ये क्रिस्पी बना है। इसका कोटिंग देखिए, कवर देखिए, एकदम क्रिस्पी इसका ये कवर बना है। और पात्रा का जो पत्ता है, अरबी का जो पत्ता है, वो भी एकदम क्रिस्पी ये बने हैं। तो चलो अभी फ्रेंड्स अभी सर्व करते हैं। जो हमने patra samosa बनाया है तो उसको हम सर्व करते हैं। ये ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं, इसके ऊपर नींबू निचोड़ के ताज़ा नारियल के साथ आप इसे एंजॉय कीजिए। लेकिन ये ऐसे ही ये क्रिस्पी क्रिस्पी ये समोसे जो है हमारे patra samosa जो है एकदम यमी लगते हैं। तो फ्रेंड्स कितना बढ़िया ये हमारे समोसे बने हैं, patra samosa बना है। तो आपको ये आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स, एकदम इनोवेटिव ये रेसिपी है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और आप भी जो है ये पात्रा के जो अलग तरीके का ये रेसिपी है आप बना के देखिएगा फ्रेंड्स, आप बहुत इजी है। और अभी बारिश के मौसम में।
patra जो है मार्केट में काफ़ी मात्रा में मिलता है। तो आप ये अरबी के पत्ते के साथ जो है ये ऐसी ये नई रेसिपी भी आप बना के देखिएगा और आपको ये ज़रूर पसंद आएगी फ्रेंड्स। और बहुत इजी है, मैंने दिखाया है इसको कैसे करना, बनाना है। और batter जो है आपके चॉइस के हिसाब से आप batter, आपको जो भी चीज़ उसमें डालनी है आप batter बना के उसको लगाइए। और इसके ऊपर जो है हमने एकदम पतला ये batter का कोटिंग लगाया है, उससे ये बहुत ही क्रिस्पी हमारे ये patra के समोसे बने हैं। और लेयर देखिए इसका अंदर का एकदम बढ़िया ये हमारे ये patra समोसे बने हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए friends. Thank you for watching my video.